घर में अगर aluminium की window लगाने का सोच रहे हो या डोर लगाने का सोच रहे हो, उससे पहले ये वीडियो देख लेना, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि डोर लगाते हो aluminium का कितना खर्चा आएगा, कहां आप बेवकूफ़ बन सकते हो, क्योंकि कुछ दुकानदार आपको बेवकूफ़ बना सकते हैं। मटेरियल की बहुत ज़्यादा क्वालिटी आती है, ब्रांड आते हैं, तो उसमें कंफ्यूजन हो सकती है। साथ ही साथ चार बाई चार की window भले दो ट्रैक वाली बना रहे हो, भले तीन ट्रैक वाली बना रहे हो, भले बिना ट्रैक वाली बना रहे हो, उन टोटल खर्चा कितना पड़ जाता है और बेस्ट window कौन सी रहेगी आपके घर के लिए, ये वीडियो देख लो, आपको सब क्लियर हो जाएगा। लोकल मार्केट से कितना खर्चा पड़ेगा, किसी ब्रांडेड कंपनी का कितना खर्चा पड़ेगा, सब चीजें बता दूंगा। सबसे पहले देखो, भले आप डोर बनाओ भले window बनाओ aluminium की, एक चीज ध्यान देना, दो टाइप के मोस्टली इसमें इंडिया में यूज किए जाते हैं। इसमें कोटिंग होती है, उसी पे सब डिपेंड होता है, क्योंकि अच्छी कोटिंग नहीं होगी थोड़े टाइम बाद क्या होगा, उसका कलर फेंट हो जाता है, थोड़ा डल पड़ने लग पड़ता है और कभी कभार उसकी पपड़ी बनके निकलती भी है। तो आपको क्या करना है, दो कोटिंग आती है, एक होती है पाउडर कोटिंग, दूसरी होती है एनोडाइज कोटिंग। तो आपको अपने घर में अगर आप चाहते हो कि शाइन भी बने रहे, ना कलर फेंट हो, ना वो खराब हो, भले पानी आए भले धूप आए, तो एनोडाइज्ड कोटिंग का जो aluminium फ्रेम है वो आपको लगवाना है। मतलब कौन सा, एनोडाइज्ड। थोड़ा महंगा रहेगा लेकिन वो बेस्ट है। आगे रेट बताने वाला हूं कितना महंगा रहने वाला है। पहली चीज आपको ये चेक करनी है कौन सा एनोडाइज्ड कोटिंग वाला लेना है। दूसरी चीज, कभी भी देखो aluminium की जो window या डोर लगाते हैं, हमारा जो रबर रहता है मोस्टली वो खराब हो जाता है, सड़ने लग पड़ता है और धीरे धीरे छोटे छोटे उसका निकलने लग पड़ता है और वहीं से हमारी window लूज हो जाती है और गिरने लग पड़ती है। तो आपको क्या करना है, आपको ईपीडीएम रबर यूज करना है। क्या ईपीडीएम? वो सब बोलेंगे कि ईपीडीएम रबर यूज कर रहे हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी का टॉप ब्रांड का आपको ईपीडीएम रबर यूज करना है। उससे होगा क्या, भले उस पर धूप पड़े, भले डस्ट पड़े, भले पानी पड़े, तो वो आपका खराब नहीं होगा। और आ, अगली चीज करनी है आपको, जो इसका स्लाइडर रहता है, जो ये रोलर रहता है, ये अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। अगर रोलर अच्छी क्वालिटी का, ये बीच में पीवीसी का होता है, ये अच्छी क्वालिटी की पीवीसी होनी चाहिए। और फ्रेम तो आपको स्टील का लेना है, तो आपकी window अच्छे से चलेगी। ये हो गया कुछ चीजें हमें ध्यान देनी है। अभी मैं बात करता हूं, अगर आप डोर बनाते हो aluminium का, सिंपल डोर, ठीक है, ये ढाई बाय छह का डोर जैसे ये सामने देख रहे हो, ये कौन सा है, एनोडाइज्ड कोटिंग इस पे की हुई है, बहुत अच्छा सा लग रहा है। अगर इसको अपने घर में आपको लगाना है, अगर आप लगवाते हो लोकल मटेरियल, मतलब लोकल मटेरियल क्या बोल रहा हूं आपके, मतलब जो aluminium के यूज होने वाला है उस पर ना इतना ब्रांड लिखा है और सिंपल कलर है, भले ब्राउन कलर लो, तो वो आपको 130 से 280 रुपए पर स्क्वायर फीट मिल जाएगा। कितना मार्केट में 130 से 280 रुपए पर स्क्वायर फीट चल रहा है, लेकिन उसमें दिक्कत रहती है कि शाइन थोड़ी कम हो सकती है, थिकनेस भी कम होती है और लुक भी थोड़े टाइम बाद खराब हो सकती है। और एक चीज मैं बताना आपको भूल गया, थिकनेस भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। Aluminium आप दुकानदार आपको कहाँ बेवकूफ़ बना सकता है, जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ, एक दुकान पे गए, आपने रेट पूछा कि हमें डोर लगवाना है aluminium का, ढाई बाई छः का डोर है, उसने बोल दिया कि आपको मैं डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट दे दूँगा। लेकिन दूसरी दुकान पे जाते हो आप, वो बोलता है कि दो सौ रुपये पर स्क्वायर फीट दूँगा। लेकिन आप सोचोगे तो वो डेढ़ सौ बोल रहा था, ये दो सौ बोल रहा है, तो ये खराब मतलब महँगा दे रहा है। नहीं, इसमें थिकनेस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो अगर मोटाई ज़्यादा होगी तो उसकी क्षमता ज़्यादा होगी, स्ट्रेंथ अच्छी होगी और बल्कि रहेगा थोड़ा तो उसकी लाइफ भी ज़्यादा होगी। तो वो थिकनेस देख के रेट ऊपर नीचे होता है। कभी भी रेट जहाँ देखने जाओ थिकनेस जरूर देखना। 1.4 mm से मतलब डेढ़ mm से थिकनेस ज़्यादा होगी तो अच्छी क्वालिटी का aluminium वो है, ये चीज़ है। तो मैं बात कर रहा था डोर है ढाई बाई छः का, 130 से 280 रुपए पर स्क्वायर फीट चल रहा है, तो हम पकड़ते हैं 130, तो 1950 रुपए का लोकल एरिया में आपको ये डोर बन के रेडी हो जाएगा। एक डोर 1950 रुपए, मतलब 2000 रुपए का डोर aluminium का रेडी हो जाता है। फ्रेम बनता है aluminium का, बीच में ये एसीपी शीट्स होती हैं, ये लगाई जाती हैं, जाली भी लगा सकते हो, मिरर भी लगा सकते हो। अगर ग्लास लगाना है 4 से 5 एमएम का होना चाहिए, सेंट ग्लोबिन का अच्छी क्वालिटी का लगाओ। अगर हाई क्वालिटी में जाते हो, ब्रांडेड चले जाते हो, जैसे कोई ब्रांड हो गए कि जो पाइप सेक्शंस हैं वो जिंदल की यूज़ है, टाटा की या हिंदाल्को की या बेल्को की, जो भारत aluminium आता है, इनके ये टॉप ब्रांड्स हो गए, इनके आते हैं, इनके अलग से window भी बन के आती हैं और इनकी सेक्शन भी होती हैं जो लोकल मार्केट में बिकती हैं, उससे लोग बनवाते हैं। तो ये 280 से साढ़े तीन सौ रुपए पर स्क्वायर फीट में आपको बन के रेडी हो जाएगा, मतलब 280 से साढ़े तीन सौ। अगर यही दरवाजा ढाई बाई छह का दरवाजा हम बनवाते हैं तो कुछ चार हजार दो सौ रुपये पड़ेगा, मतलब डबल आपका खर्चा हो जाता है। अगर ब्रांडेड के साथ जाते हो, अच्छी क्वालिटी के साथ सब चीजें देखते हो, एनोडाइज जो देखते हो, तो आपको डबल पैसे देने पड़ेंगे। बाकी आपको लोकल में आधे रेट में भी काम हो जाता है। ये बात हो गई डोर की। अब जैसे सामने खिड़कियाँ देख रही हो, इसमें कोई स्लाइडर नहीं लगा, स्लाइडिंग खिड़कियाँ नहीं है, सिंपल खिड़कियाँ पल्ले वाली। अगर ये खिड़कियाँ बनाते हो ये भी बहुत अच्छी लगती हैं। और ये जो कोटिंग है ये पाउडर कोटिंग है, ये सामने आप देख रहे हो पाउडर कोटिंग है। और कभी-कभी पाउडर कोटिंग भी बहुत अच्छी चल जाती है अगर अच्छे से कोटिंग की हो किसी अच्छी कंपनी ने। तो इन कोटिंग ये window लगाने का जो खर्चा पड़ जाता है आपको वो शुरू हो जाता है दो सौ तीस रुपये पर स्क्वायर फीट से। कितना? दो सौ तीस रुपये, दो सौ अस्सी। ये सामने जो window लगी है ये ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट में लगी है और ये आप देख रहे हो। अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं, ये जैसे window है, ये window है पांच बाय सात की window है, मतलब पांच फुट हाइट है और सात फीट चौड़ी है। तो इसका जो हमें खर्चा पड़ा था, पांच बाय सात को मल्टीप्लाई कर लो और रेट 240 पकड़ लो, यही रेट चल रहा है, तो आपको कुछ आठ हजार सात सौ रुपए का ये window बन के रेडी हो जाएगा। लकड़ी या यूपीवीसी या किसी में जाओगे तो सोलह हजार सत्रह हजार रुपये आपका खर्चा आ जाएगा। तो aluminium का ये बहुत अच्छा लुक भी मिल गई, बस थोड़ा ध्यान देना है कि एनोडाइज्ड होनी चाहिए और भले पाउडर कोटिंग लगाओ, अच्छी कंपनी की लगाओ। ये हो गई सिंपल पड़ले वाली अगर लगाते हैं हम तो ये क्लियर। अगली चीज अगर हम लगाते हैं ट्रैक वाली window, उनका बहुत रोल है, बहुत लोग यूज करने, जिसमें दो ट्रैक वाली भी आती है। दो ट्रैक वाली कौन सी हो गई, जिसमें हमारा क्या होता है, सिर्फ मिरर मिरर होता है, दोनों तरफ शीशे होंगे, जाली नेट नहीं होगा, ये खुलेंगी नहीं, मोस्टली कम खुलती हैं, ये खुलती हैं लेकिन एक साइड खाली रहेगी।
तो मच्छर आने के चांसेस होते हैं दो ट्रैक वाली। तो दो ट्रैक की अगर window लगाते हैं हम तो मैं पकड़ लेता हूं चार बाई चार की window और दोनों रेट बताता हूं, पाउडर कोटेड का भी और एनोडाइज्ड का भी। देखो पाउडर कोटेड अगर लगाते हो वो रेट चल रहा है 260 से साढ़े तीन सौ रुपया पर स्क्वायर फीट। कितना? 260 से साढ़े तीन सौ रुपया। 260 वाली कौन सी होगी? जो लोकल, लोकल बिल्कुल लोकल घटिया क्वालिटी नहीं बोल रहा, अच्छी क्वालिटी का सब कुछ, कुछ ब्रांड का नाम नहीं इतना चिपका हुआ है, नॉर्मल आप यूज कर सकते हो, उसकी लाइफ भी उतनी होगी जितनी ब्रांडेड होती है। तो ब्रांडेड साढ़े तीन सौ की मिल जाएगी, 260 की हमें लोकल मार्केट से मिल जाएगी। तो चार बाई चार की अगर window लगाते हैं, चार बाई चार इंटू दो सौ साठ करते हैं, देखो कुछ चार हजार एक सौ साठ रुपया हमारा बन जाता है। चार बाई चार की दो ट्रैक की window हमारी बन के रेडी हो जाती है। वैसे ही अगर हम लगाते हैं एनोडाइज्ड, ठीक है, एनोडाइज्ड में क्या हो गया, थोड़ी क्वालिटी अच्छी होगी, तो वो चल रहा है रेट 320 से तीन सौ अस्सी रुपया पर स्क्वायर फीट, मतलब अच्छी क्वालिटी की भी हो गई और लो क्वालिटी की होगी। तो तीन सौ बीस रुपये रेट पकड़ते हैं, कुछ पाँच हज़ार एक सौ बीस रुपया एनोडाइज का हमारा खर्चा आ जाता है, जिसकी लाइफ अच्छी हो जाएगी, जिसमें आप ब्राउन कलर भी यूज कर सकते हो। और एक चीज ध्यान रखना, बिना कोटिंग वाली अगर लेते हो सिंपल window, वो थोड़ी सस्ती होती है, ठीक है, वो दो सौ बीस तीस रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से भी स्टार्ट हो जाएंगी। ये कोटिंग वाली हम यूज कर रहे हैं, तो ये आपको पता चल गया। अगर जाते हो थ्री ट्रैक वाली बिल्डिंग जिसमें दो शीशे होंगे और एक नेट वाली होगी, ठीक है, तो उसको अगर लगवाते हो वो रेट चल रहा है इस समय 380 से साढ़े चार सौ रुपए पर स्क्वायर फीट। कितना? 380 से साढ़े चार सौ रुपए पर स्क्वायर फीट, अच्छी क्वालिटी की window. और अगर चार बाई चार की वो window है, अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं 380 से, तो कुछ छह हजार साढ़े छह हजार रुपए की वो window हमारी बन के रेडी हो जाती है, एक अच्छी window. ये बात होगी, आप कहीं से window लेते हो जो लोकल मार्केट में बन रही है। अभी क्या होता है, काफी कंपनी है जैसे टाटा प्रवेश होगी, जिंदल हो गई, इनकी खुद की मैन्युफैक्चरिंग भी है, फेंसा भी है, बहुत कंपनीज है जो खुद से विंडोज बनाती हैं, भले दो ट्रैक वाली, थ्री ट्रैक वाली, बिना पड़ले वाली। तो वो रेट चल रहा है इस समय 600 से 700 रुपए पर स्क्वायर फीट। कितना? 600 से 700 रुपया। उधर कंपनी का ब्रांड का नाम भी आ गया, एनोडाइज भी हो गया, थिकनेस भी अच्छी होगी, कोटिंग भी अच्छी होगी, सब कुछ अच्छा है, लेकिन वो 600 से 700 रुपये पर स्क्वायर फीट मिलेगी, तो वो थोड़ी महंगी हो जाती है। लेकिन उसकी अगर आप चाहते हो कोई बजट का इशू नहीं है, तो फिर तो टाटा प्रवेश या कोई भी ब्रांड है, जिंदल है, तो उनकी बनी बनाई window लोगे, एक तो लुक भी अच्छी आएगी, देखने में नई वैरायटी भी रहती है, बहुत अच्छी लगती है। लेकिन अगर आप खुद से बनवाते हो, जैसे लोकल एरिया में बनवाते हैं, बहुत दुकानें होती हैं, वो ब्रांडेड मटेरियल यूज करेंगे, टाटा का, जिंदल का, हिंदाल्को का, बट खुद से बनाएंगे वो खिड़की आपके लिए, तो वो थोड़ी सस्ती मिल जाती है आपको। जैसे मैंने बताया दो सौ ढाई सौ रुपये पकड़ लो, ढाई सौ से साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये पर स्क्वायर फीट में हर किस्म की window आपको बनके रेडी हो जाएगी। बस आपको ध्यान क्या रखना है, आपको पाउडर कोटिंग लेनी है या एनोडाइज लेनी है, थिकनेस देख लेना, रबर देख लेना और उसकी क्वालिटी देख लेना जो रोलर यूज करने वाले हैं। तो आप एक अच्छी aluminium window अपने घर में ले सकते हो। अगर घर बनाते पैसे बचाने हो और देखने में भी लुक अच्छी चाहिए तो aluminium की जो विंडोज़ हैं बहुत अच्छी लगती हैं, बाहर से इतनी सुंदर लुक देती हैं, तो आप उनको यूज़ करो। क्योंकि खिड़की बार बार खोलने का कोई इशू नहीं है। लकड़ी यूज़ करोगे इको फ्रेंडली नहीं है, यूपीवीसी यूज़ करोगे महंगी है और जब वेस्ट हो जाएगी, मतलब अगर फ्यूचर में बेचना भी है कुछ नहीं मिलेगा। Aluminium को बेचोगे रिटर्न भी अच्छा आएगा। तो एक अच्छा प्रोडक्ट आप यूज़ कर सकते हो। मेरे ख्याल में आइडिया लग गया होगा, नहीं लगा कमेंट करो और अपने एरिया के रेट्स ज़रूर बताना क्या रेट आपके एरिया में चल रहे हैं, क्योंकि दस बीस रुपये आगे पीछे ऊपर नीचे होंगे ज़रूर।